Hello students, welcome to Misostudy, welcome to my class. आप सभी का स्वागत है बच्चों मेरे सेशन में। प्रीवियस क्लास में मैंने सारी थ्योरीज आपको पढ़ा दी थी Solution चैप्टर की, कुछ क्वेश्चंस भी, वैसे तो मैं आपको क्वेश्चंस करवाता हूं because it is a physical chemistry, काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं एग्जामिनेशन में। आज मैंने कुछ अरेंज किया है कि नीट पैटर्न के किस टाइप के क्वेश्चंस आपके आ सकते हैं और कैसे उस क्वेश्चंस को हमें अप्रोच करना है। देखो अभी तो मैं ये नहीं कहूँगा कि क्विक टाइम में, अभी तो आपको डिटेल Solution लेना है, लेकिन एग्जाम के टाइम में if you have ten question then solve those question within five minute. पांच मिनट के अंदर आपको सारे क्वेश्चन सॉल्व करने होंगे, ऐसा कैपेबल आपको बनना होगा। लेकिन अभी हम लोग बिल्कुल धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे क्योंकि मुझे पूरा डिटेल Solution आपको देना, आपके साथ डिस्कस करना है। फिर जब एग्जामिनेशन टाइम आए टाइम आएगा बच्चों, then हम लोग उस, और मैंने आपको बताया हमेशा कि शॉर्ट टेक्निक के साथ सॉल्व किया जा सकता है। चलो बच्चों अब ज़्यादा बातें नहीं करते और क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। Look at what is the question number one. देखो तो क्वेश्चन नंबर वन क्या है, एक बार पढ़ लो बच्चों। It is given here the van't Hoff factor of 0.1 molar BaNO3 whole twice. What is given? It is given here 0.1 molar BaNO3 whole twice. Solution is 2.74. ठीक है, यानी I की वैल्यू आपकी क्या गिवन है बच्चों, 2.74 गिवन है। बहुत अच्छा। द डिग्री ऑफ डिसोसिएशन, आपको क्या ढूंढना है बच्चों, अल्फा की वैल्यू ढूंढनी है। बहुत अच्छा सर। अच्छा, क्या मुझे थोड़ा सा बता सकते हो, इसमें थोड़ा सा इक्विलिब्रियम का कंसेप्ट भी है। आपको पता है कौन सा है, BaNO3 whole twice. अच्छा, अगर मैं आपको लिखूं कि BaNO3 whole twice कैसे ब्रेक डाउन होते हैं, अगर मैं कंडीशन ले लूं तो ये ब्रेक डाउन होता है Ba2 plus and plus two NO3 minus. Am I right? Yes. शुरुआत में जब time t is equal to zero था तो इसके कितने मोलर थे, 0.1 मोलर। बहुत अच्छा, तो इसके क्या होंगे, 0 0। ये तो आपका आता ही है। जब time t is equal to t हो गया तो क्या हो जाएगा, जल्दी बता दो, या इक्विलिब्रियम मान लो 0.1 माइनस अल्फा या x लिख दो, और यहाँ पे x और यहाँ टू टाइम्स है तो 2x। क्या ये एक्सप्रेशन आपको समझ में आता है क्या? यहाँ सर ये तो बहुत ईजी है, आप बता चुके थे। अच्छा, अब i का वैल्यू बताओ क्या हो जाएगा कि टोटल नंबर ऑफ मोल्स जो इक्विलिब्रियम में अब बचे, ठीक है, अपॉन मोल्स टेकन। मोल्स कितने लिए हैं तुमने कंसंट्रेशन के टर्म्स में 0.1 लिए हैं, तो क्या पुट कर दूं, I is equal to 0.1 minus x plus x plus two x, ये फॉर्मूला याद है ना, बिल्कुल, अपॉन 0.1। हाँ सर ये तो आसान है, है ना। चलो बहुत अच्छी बात है। तो देखो तो इसमें से कुछ यहाँ प्लस नहीं है माइनस होगा, बिल्कुल सर जी। अच्छा इसमें कुछ कट हो रहा है क्या, ये और ये कैंसिल हो गया, that we are getting that is 0.1 plus two x divided by 0.1।
अब आई की वैल्यू क्या गिवन है बच्चों, जल्दी बता दो, 2.74, ठीक है। तो मैंने क्या लिखा, 2.74 is equal to 0.1 plus 2x divided by 0.1। Am I right? Yes sir, you are absolutely right. चलो इसको करते हैं, 2.74 मल्टीप्लाई 0.1, ठीक है, is equal to 0.1 plus 2x। अच्छा इसको मल्टीप्लाई कर लो, 2.74, ठीक है, इंटू, अच्छा ये अपॉन 100 आ जाएगा, ओके, 0.1 यहाँ पे 10 आ जाएगा, बिल्कुल 0.1 plus two x, am I right? देखो तो बच्चों बिल्कुल। अच्छा इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी जल्दी बता दो तो, यानी 0.274, यही तो होगा बिल्कुल, minus 0.1 is equal to two x. देखो तो कहीं गलत तो नहीं है? नहीं सर बिल्कुल गलत तो दिख तो नहीं रहा है। अच्छा बहुत अच्छी बात है, जो दिख तो नहीं रहा है तो बहुत अच्छा। चलो अब x is equal to आ जाएगा क्या, 0.274, 0.274 अपॉन 0.100, यही तो हुआ, 471, यानी 0.174 सॉल्व होके आ गया। ठीक है सर जी बिल्कुल, right here that is 0.174 is equal to 2x, ठीक है, इज इट विजिबल? चलो तो x is equal to क्या आ जाएगा बच्चों, 0.174 डिवाइडेड बाय 2, क्या आएगा इसका, 0.174 डिवाइडेड बाय 2। ये तो तुम मुझसे अच्छा कर लोगे, जो हमारे वीडियो टीम वाले मेंबर भी इन, इन, इसको सॉल्व कर लेंगे। 174 डिवाइडेड बाय 2 कितना होता है, 174 डिवाइडेड बाय 2 ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट कितना आ जाएगा, 87। क्यों? अच्छा बोलो सर 87 कैसे लिख दिया भाई, मल्टीप्लाई बाय 100 करना है ना, परसेंटेज में पूछा है ना, ऐसे तो अल्फा की वैल्यू 0 से 1 के बीच में होती है, तो बोलोगे सर ये अब क्या कर रहे हो सर, अरे भैया 100 से मल्टीप्लाई तो करना है, तो यस इसको पॉइंट में डिवाइड करोगे तो ऑलमोस्ट 0.87 आ जाएगा, मल्टीप्लाई बाय 100 कितना हो जाएगा 87%। तो आपको तुरंत पता चल गया कि सर इसका आंसर जो है आंसर नंबर बी है। देख लो कैलकुलेशन, अगर कहीं कोई प्रॉब्लम है, कुछ नई टेक्निक तो मैंने नहीं बताई है, बिल्कुल ड्यूरिंग जो है क्लास में भी मैंने ऐसे क्वेश्चन आपको सॉल्व करवाए थे। आई की वैल्यू कैसे ढूंढते हैं, आई मतलब क्या होता है, वेंट ऑफ फैक्टर, मतलब क्या, जो आपकी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी जो ऑब्जर्व एसोसिएशन के केस में, डिसोसिएशन के केस में क्या होगा जब इलेक्ट्रोलाइट हो जाए, यही तो था। यस सर बिल्कुल, बहुत अच्छा। कोई प्रॉब्लम है, थ्योरी अभी आपको मैंने पढ़ाई थी लास्ट क्लास में, तो आई होप सो इस क्वेश्चंस को बनाने में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। Now I am going to rub this part. अब मैं इसको रब करता हूं बच्चों और आगे बढ़ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन, थोड़ा सा समझ ले बच्चों। बिल्कुल सर, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ चलते हैं।
Yes, now let's move to the next question. What is next question? What is given here? Listen carefully. एक बार क्वेश्चन को अपन पढ़ लें। बिल्कुल, it is given the correct relationship between the boiling point of a very dilute solution of AlCl3, ठीक है, and CaCl2 having the same molar concentration. बोला है कि दोनों का मोलर कंसंट्रेशन क्या है भैया, सेम है। तो बोलता है कि AlCl3 का जो बॉइलिंग पॉइंट है वो क्या है आपका T1 है। चलो Solution में देखो क्या है, समझ लो पहले तो एक बार मैं डेटा लिख लूं। यस, AlCl3 जो है इसका बॉइलिंग पॉइंट आपके गिवन है T1 और आपके CaCl2 का जो बॉइलिंग पॉइंट है वो है आपका T2। Am I right? Yes, sir. It is given what? The correct relationship between the boiling point of very dilute solution of AlCl3, that is T1 Kelvin and this one is T2 Kelvin. Okay. Having the same molar concentration. इनका मोलर कंसंट्रेशन क्या है? बिल्कुल सेम है। यानी कंसंट्रेशन अगर इसका भी C है बच्चों तो कंसंट्रेशन इसका भी क्या हो जाएगा, C। इसमें तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। अच्छा, अगर मैं बात करूं कि भाई इनके बॉइलिंग पॉइंट में क्या आ जाएगा। अच्छा, बॉइलिंग पॉइंट का रिलेशन हम देखें क्या, delta TB is equal to क्या होता है, जल्दी बता दो, आई के बी एम। अरे वाह सर, बिल्कुल सही। अच्छा, और अगर मैं बात करूं delta TB is equal to क्या होता है, जल्दी बता दो, एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट, यानी TB minus T naught B is equal to I K B into M. Concentration तो भैया सेम है, बहुत अच्छा। चलो अब यानी वेरिएशन कौन दिखा रहा है बच्चों, आई। आई जिसकी ज्यादा होगी वो उसी का बॉइलिंग पॉइंट क्या होगा, ज्यादा, क्योंकि टी नॉट बी क्या है, सॉल्वेंट का बॉइलिंग पॉइंट है, चाहे वो CaCl2 ले लो चाहे वो A L C L three ले लो, डाइल्यूट Solution है, यानी इसमें भी सॉल्वेंट क्या है बच्चों, वाटर, और इसमें भी सॉल्वेंट क्या है, वाटर। और वाटर का बॉइलिंग पॉइंट सबको पता है कितना होता है, 100 degree Celsius, that mean to say that is 373 kelvin. बहुत अच्छा, यानी ये इन दोनों के केस में ये एकदम बिल्कुल आपका सेम है। तो बचा क्या, एम भी कंसंट्रेशन भी सेम है, एम यहाँ पे मोला, मोलालिटी है। कंसंट्रेशन को निकालने का सिर्फ एक ही मेथड नहीं होता, मोलारिटी। आपको मैंने बताया था मोलालिटी भी होता है, मोलारिटी भी होता है, नॉर्मलिटी के टर्म्स में भी जाते हैं। तो क्वेश्चन में मेंशन कर दिया भैया इसमें भी कोई चेंज नहीं है और ये भी चेंज नहीं है, तो कांस्टेंट है। तो फाइनली हमने क्या देखा, जो ये टीबी है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आई है। अब AlCl3 के केस में बॉइलिंग पॉइंट को क्या दिया हुआ है, T1, तो यानी लिखोगे T1 is directly proportional to I, और CaCl2 के केस में लिखा है T2, T2 is directly proportional to I। अच्छा, अब आप अगर मैं बात करूं AlCl3 का, समझो मेरी बात, आपको पता है अगर A L C L three का कंप्लीट डिसोसिएशन हो तो कैसे होता है बच्चों? A L three plus and three C L minus, यही तो होता है, बिल्कुल। अच्छा कितने पार्ट में ये टूटे हैं? एक ए एल थ्री प्लस अगर कंप्लीट डिसोसिएशन की बात करो और तीन C L, total number of ion कितने हो गए? फोर, यानी आई क्या हो जाएगा? फोर। बहुत अच्छा, याद आया, ये तो मैंने बताया था थ्योरीज में। यस सर, चलो इतना टाइम नहीं लगाना एग्जामिनेशन में, तो मैं आपको डिस्कस कर रहा हूं इसलिए। C A two plus plus two C L minus, बहुत अच्छा। सी ए टू प्लस के कितने आयन हैं? एक, सी एल माइनस के कितने हैं? दो। तो भैया आई की वैल्यू आपकी कितनी है जल्दी बता दो बच्चों, थ्री है। बहुत अच्छा, आई की वैल्यू कितनी है? थ्री। एम आई राइट? अब बताओ किसका आई ज्यादा? अरे sir A L C L three का, जिसका आई ज्यादा उसका टी वन टी ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट, तो यानी टी वन किसका है? ए एल सी एल थ्री का, आई A L C L three का ज्यादा है, यानी आंख खोल के तुरंत आप टिक करोगे sir B is the correct option. क्या कोई प्रॉब्लम है बच्चों? अच्छे तरीके से मैंने आपको बता दिया। I hope so it will help you a lot. Now I am going to rub this part. अब मैं इसको जो हूं रब करता हूं और आगे बढ़ चलते हैं नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ। ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर थ्री एक बार देखो तो बच्चों, ये बिल्कुल मुझे नहीं आता, आपको मदद करनी होगी, बिल्कुल थ्योरी क्वेश्चन है ये। What will be the molecular weight? Question is given, what will be the molecular weight of CaCl2 determined in aqueous solution, okay, experimentally from depression of freezing point. तो कहता है what will be the molecular weight of CaCl2 determine, यानी तुमने जो है क्या आएगा CaCl2 का molecular in its aqueous solution experimentally from depression of freezing point. अच्छा, डिप्रेशन ऑफ फ्रीजिंग पॉइंट आपको पता है क्या होता है, जल्दी बता दो। Delta T F is equal to I, ठीक है, के एफ इंटू एम, यही तो होता है। अब कहा जा रहा है, और आपको पता है I is equal to क्या होता है, जल्दी बता दो बच्चों, जल्दी बताओ I is equal to क्या होता है? Yes sir, I is equal to होता है, अगर कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी के मास में बढ़े, कैलकुलेटेड मास, यानी अगर मैं लिखूं MC upon MO, calculated upon observed mass, यही तो होता है। तो अब आपसे कहता है कि डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट हुआ, यानी डिप्रेशन ऑफ फ्रीजिंग पॉइंट हुआ, यानी कहीं ना कहीं इसका डिसोसिएशन हुआ। बिल्कुल सर, चलो डिसोसिएशन करके देख, आखिर डिसो कब होता है डिप्रेशन या कुछ भी चीजों में। CaCl2 क्या इलेक्ट्रोलाइट है, जब भी इलेक्ट्रोलाइट के केस में मैंने बताया था आई से मल्टीप्लाई करते हैं, और आई क्या होता है, molar sorry normal molecular mass और एबनॉर्मल मॉलिक्यूलर मास के टर्म्स में रिलेटेड होता है। बिल्कुल सर, अब आपको पता है कि CaCl2 के अंदर ब्रेकडाउन होने की टेंडेंसी है, एक इलेक्ट्रोलाइट है, बहुत अच्छा। तो जैसे ही ब्रेकडाउन हुआ तो आपको पता है नंबर ऑफ पार्टिकल्स क्या है, बढ़ गए, नंबर ऑफ आयंस इंक्रीज हो गए। That mean to से आई की वैल्यू ग्रेटर देन वन होने वाली है, ठीक है। यानी जो आई आएगा वो ग्रेटर देन वन होगा, क्योंकि डिसोसिएशन के केस में सबको पता है कि आई की वैल्यू ग्रेटर देन वन होती है। प्रूफ भी हो गया। देखो अगर कंप्लीट डिसोसिएशन की बात करें तो आई की वैल्यू यहां पे क्या आएगी, थ्री आएगी। बहुत अच्छा। अब आई का फॉर्मूला होता है कैलकुलेटेड अपॉन ऑब्जर्व, यानी मतलब ये क्या है आपका, जैसे अगर मैं बात करूं सी ए सी एल टू, ठीक है, सी ए सी एल टू का जो मास होता है अगर मैं ढूंढूं नॉर्मल केस में forty plus two into thirty five point five होता है, यानी कितना होता है फोर्टी प्लस सेवेंटी वन, यानी वन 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 होता है। Am I right? Yes sir, you are absolutely right. अब कहता है क्वेश्चन में कि जो ऑब्जर्व आपका आएगा, जो एक्सपेरिमेंटली थ्रू आएगा, क्या वो वन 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 से ज्यादा है, कम है या कुछ नहीं है? ये तो आप समझ गए, आई की वैल्यू आ गई। अब आपका जो ये आई का वैल्यू है सी ए सी एल टू के केस में वो ग्रेटर देन वन है, वो क्या है, ग्रेटर देन वन है। अच्छा सपोज करो अगर मैं ऐसा लिखूं टू बाय थ्री, तो क्या इसका डिवीजन वन से ज्यादा आएगा क्या? नहीं। अगर डिनोमिनेटर कभी भी न्यूमरेटर से बड़ा हो जाए तो कभी भी आई की वैल्यू ग्रेटर देन वन नहीं हो सकती। यानी जो ये आपका डिनोमिनेटर है एम ओ, वो हमेशा क्या हो जाएगा, ऊपर वाला न्यूमरेटर से कम होगा, तभी तो कोई भी चीज की वैल्यू वन आती है। अगर मैं लिखूं फोर बाय थ्री, तुम आंख बंद करके बोलोगे सर फोर बाय थ्री का डिवीजन जो होगा वन से ज्यादा होगा, लेकिन अगर मैं थ्री बाय फोर लिख दूं, इसका मतलब अगर डिनोमिनेटर बढ़ गया तो आई की वैल्यू जो है वन से कम होगी। यानी आई मतलब एमसी अपॉन एमओ तो है, यानी इसकी वैल्यू वन से ज्यादा तब होगी जब एमओ क्या होगा, एमसी से कम। अच्छा एमसी तो हमको पता है वन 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 कैलकुलेट कर लिया, यानी ऑब्जर्व मतलब क्या, यही तो एक्सपेरिमेंटल है, यानी जो तुम्हारा एक्सपेरिमेंटल ऑब्जर्वेशन है एमओ, वो क्या होगा, वन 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 से क्या होगा बच्चा, लेस होगा। आगे एकदम मैथमेटिकल कैलकुलेशन लोकल लैंग्वेज में बात की मैंने, आ गया। तो आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, इस is the B for question number three, B is the correct option. मैंने बहुत सारे ऑप्शन आज बी बी वाले रखे हैं बच्चों, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। आई होप सो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर still if you have any doubt you can directly contact me via Miso website. चलो बच्चों बढ़ चलते हैं आगे। आगे क्या है देखो, क्वेश्चन नंबर फोर की बात करो, जल्दी से बता दो। A zero point zero zero four molar solution of Na two S O four is isotonic, okay, with a zero point zero one zero molar solution of glucose. अच्छा, आइसोटोनिक मतलब क्या, पहले तो ये समझ लो, बाकी तो मैं बाद में बताऊंगा। पहले तो मैं समझ चुका हूं सॉल्यूशंस आर आइसोटोनिक, अगर आपका आइसोटोनिक होता है बच्चों, then we people know that osmotic pressure दोनों के क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। बहुत अच्छा। ऑस्मोटिक प्रेशर का फॉर्मूला क्या होता है जल्दी बता दो सर, सी आर टी होता है। बहुत अच्छा, इधर भी लिखेंगे सी आर टी। अच्छा, आपको पता है N A two S O four क्या है बच्चा, इलेक्ट्रोलाइट है, यानी कहीं ना कहीं अगर इलेक्ट्रोलाइट के केस में कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी लगाओगे तो आई से मल्टीप्लाई करना होगा। बहुत अच्छा। अब कहता है सेम टेम्परेचर, तो हम समझ चुके हैं कि ये T और ये T एकदम सेम है और R तो सबके लिए सेम होता है, तो ये, ये, ये और ये कैंसिल। बहुत अच्छा। अब कहता है the apparent degree of dissociation of Na2SO4 ढूंढो कि Na2SO4 के लिए अल्फा की वैल्यू क्या होगी। यहां तक आपको समझ में आया? आपको पता है अगर मैं बात करूं Na2SO4 की, यस सर, तो आपको अच्छे तरीके से पता है इस केस में क्या होगा, डिसोसिएशन होता है क्योंकि इलेक्ट्रोलाइट है। लेकिन अगर मैं बात करूं ग्लूकोज की C six H twelve O six, इसमें कोई डिसोसिएशन नहीं होता, तो इसके केस में भैया आई की वैल्यू क्या होगी, वन, ये तो सब जानते हैं ना, डिसोसिएशन होगा ना एसोसिएशन। तो अब जो मैं फॉर्मूला यहां घुमा के लिखता हूं कि sir I one C one is equal to I two C two, वाह दादा कोई दिक्कत नहीं है। I one हमें नहीं पता क्योंकि कंप्लीट डिसोसिएशन तो बोला नहीं है, बिल्कुल। अब C1 कितना है देखो, कंसंट्रेशन 0.004, बहुत अच्छा। I2 कितना है जल्दी बता दो, आ, I2 क्या है, ये ग्लूकोज के केस में वन, और कंसंट्रेशन कितना है 0.010, am I right? Yes sir. क्या इससे हम I1 ढूंढ लेंगे? बिल्कुल, that is 0.010 upon 0.004। बहुत अच्छी बात है, क्या कोई दिक्कत वाली बात नहीं। कुछ करके देखें, यस, यहाँ पे क्या जाएगा वन टू थ्री जीरो, ऊपर भी कितना होगा वन टू थ्री जीरो, ये और ये कैंसिल, I one की वैल्यू आ जाएगी ten by four, ten by four क्या होता है बच्चा टू पॉइंट फाइव। गलती से भी यहाँ I one की वैल्यू तोड़ के मत लिख देना कि सर कंप्लीट डिसोसिएशन नहीं बोला है, अगर ऐसा बोला होता प्रीवियस क्वेश्चन में क्या था मान लेते थे, तब डिसोसिएशन पूछता क्यों? अगर बोलता कंप्लीट तो फिर डिसोसिएशन का मतलब वन आता, आंसर में वन टिक करके आते ना, लेकिन इसने बोला कंप्लीट डिसोसिएशन है तो गलती से भी इसको तोड़ना मत और आई की वैल्यू थ्री मत पुट कर देना, समझना क्वेश्चन को, इसलिए मैंने अलग अलग क्वेश्चन लिए। ये किसमें ब्रेकडाउन होगा, two N A plus plus S O four two minus में। बहुत अच्छा, चलो जल्दी से बता दो कितना था इसका, 0.004। और Na के लिए ये जब time t is equal to zero था, जब time t is equal to t equilibrium में ले लो तो क्या लिखेंगे, 0.004 माइनस एक्स, और यहाँ पे, यहाँ तो 0 0 था, यहाँ पे क्या लिखेंगे 2x and x, am I right? Yes sir. चलो बहुत अच्छा। क्या मैं थोड़ा सा इधर मूव कर सकता हूँ क्या, क्योंकि मुझे लगता है स्पेस है नहीं बच्चों, तो थोड़ा सा मैं इस तरफ आ जाता हूँ। चलो अब इसके लिए आई की वैल्यू का फॉर्मूला क्या होगा, 0.004 plus minus x plus two x plus x divided by one. ये तो फॉर्मूला जानते हो। आई की वैल्यू तुम्हारी आई कैसे, I one की वैल्यू, I one की वैल्यू आई है 2.5, सॉल्व जीरो पॉइंट ये और ये cancel, zero point zero zero four plus two x, am I right? Yes sir. चलो उसके बाद 2.5 माइनस 0.004, ठीक है, इक्वल टू 2x। अब तुम मुझसे ज़्यादा टैलेंटेड हो। 2.5 minus zero point zero zero four upon two is equal to x. क्या कोई प्रॉब्लम वाली बात है? देखो तो कहीं कोई और दिक्कत तो नहीं है, एक बार चेक कर लें। 0.004 minus x, two x plus x, I one की वैल्यू आ गई। हमें क्या चाहिए, x की वैल्यू चाहिए, ठीक है। और एक बार और देख लूँ, two x, two x plus x, zero point zero zero four, I one C one, zero point zero one zero. क्या आ गया आपको समझ में? बिल्कुल सर। क्या आप इसको अब x के लिए सॉल्व कर लोगे फर्दर? बिल्कुल। अच्छा एक चीज़ थोड़ा सा ध्यान रखना बच्चों, क्या ध्यान रखना है? अच्छा यहाँ पे एक चीज़ बोलो, कहाँ मिस्टेक है? हाँ सर एक जगह मिस्टेक है। सर आपने यहाँ वन कैसे ले लिया? सर यहाँ पे तो कंसंट्रेशन 0.004 है, तो गलती से भी ऐसी मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। वन कब लेंगे? जब हम यहाँ वन से स्टार्ट करेंगे, याद रखना। 0.004 ले लिया। अब यहाँ पे एक स्टेप थोड़ा सा आपको आगे बढ़ाना है। क्या सर? क्योंकि वन नहीं है तो आप लिखोगे 2.5 multiply by 0.004 is equal to 0.004 plus 2x। Okay, now 2.5 multiply 0.004 minus 0.004 is equal to 2x. Okay, now x is equal to 2.5 multiply 0.004 minus 0.004 divided by 2. क्या सॉल्व कर सकते हो x के लिए? यस सर। जब x के लिए सॉल्व कर दोगे तो आपकी वैल्यू आ जाएगी 0.75, परसेंटेज में लिखोगे तो आ जाएगा 75%। तो एपेरेंट डिग्री ऑफ डिसोसिएशन कितना है बच्चों? मैं इस तरफ मूव कर रहा हूं आराम से, क्या समझ में आ चुका? थोड़ा लेंदी क्वेश्चन था, 75%। अच्छा एक चीज याद रखना, अगर पूछे बचा कितना तो बचा 25%। क्वेश्चन में पूछा है आप डिग्री ऑफ डिसोसिएशन बोलो तो 25 मत लिखना, 75 लिखना। क्या कोई प्रॉब्लम है? नहीं, बहुत अच्छी बात है। क्या मैं रब कर दूं? बिल्कुल सर जी आप रब कर दो, बहुत अच्छी बात है।
क्या 20 मिनट्स हो चुके हैं क्या? Now let's move to the question number 5। बताओ इसको, ये बहुत इजी क्वेश्चन है, मुझे लगता है ये तो मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है, you people are very much talented. Two liquids A and B form an ideal solution. What is the vapor pressure of the solution containing 2 mole of A and 3 mole of B at 300 Kelvin? ठीक है, at P naught A दिया हुआ है, अच्छा P naught B का डेटा मैं यहाँ मेंशन कर देता हूँ, P naught B, B दिया हुआ है 300 टोर। ठीक है, ये आपका क्वेश्चन है, check it out. P naught A आपका क्या गिवन है 100 torr and P naught B आपका क्या गिवन है बच्चों 300 टोर। अब आपसे पूछा है आप vapour pressure of the solution. अरे सर ये तो बहुत आसान है, रॉल्ट लॉ फॉर क्या बोलते हैं लिक्विड लिक्विड Solution, यानी वॉलेटाइल सॉल्यूट के लिए। बिल्कुल, यानी सिंपल सी बात है कि सर रॉल्ट लॉ के लिए क्या होता है, P S is equal to क्या होता है sir, P A plus P B. याद आया? हाँ, तो डायरेक्ट फॉर्मूला पे ही दे दिया है। अच्छा P A is equal to क्या होता है सर, मैं तो भूल गया। P A is equal to होता है sir P naught A into X A, और P B is equal to क्या होता है sir, P naught B into X B होता है क्या? अच्छा पी नॉट ए कुछ दिया हुआ है क्या? बिल्कुल सर, पी नॉट ए दिया हुआ है आपका 100 torr and P naught B क्या दिया हुआ है जल्दी बता दो, 300 टॉर। क्या कोई प्रॉब्लम वाली बात है? नहीं सर। एक्स से तो मुझे पता ही नहीं है। अरे कोई बात नहीं, एक्स से मतलब क्या, एक्स नहीं बोलते, काये बोलते हैं। काये मतलब क्या होता है, mole fraction of A. Mole fraction of A मतलब क्या, N A upon N A plus N B. N A कितना है जल्दी बता दो, 2, और N A plus N B 2 plus 3 is equal to 2 by 5, ठीक है। और एक्स बी मतलब क्या, N B upon N A plus N B. N B मतलब क्या, 3 upon 2 plus 3 is equal to 3 by 5, याद रखना। क्या कोई प्रॉब्लम वाली बात है? नहीं। Now P S is equal to P naught A, P naught A कितना है आपका 100 इंटू एक्स ए कितना होगा 2 by 5 plus P naught B कितना है आपका 300 और एक्स बी कितना है 3 by 5। Am I right? Yes. ये और ये कैंसिल हो जाएगा 20, यानी P S is equal to 40 plus 60 यानी 180, यानी P S is equal to क्या जाएगा 220 torr. What I am telling that is P S is equal to we get 220 torr. देखो तो कौन सा आंसर सही है सर, ना तो 200 140 नहीं है, यानी ये इसका आंसर हो जाएगा none of this. Question number 5 D is the correct option. क्या Solution आपने देख लिया? एक बार Solution आप अच्छे तरीके से देख लो। These are very easy and definitely you can solve such kind of question in quick interval of time.
चलो अब आगे बढ़ चलते हैं। बहुत अच्छा सर, आगे बढ़ गए क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। ये बार बार मैंने बहुत बार कराया, जल्दी बता दो तो इस क्वेश्चन का Solution क्या होगा। Sir the degree of dissociation of a weak electrolyte, कौन सा इलेक्ट्रोलाइट है बच्चों? A X B Y. It will break like this, X A Y plus and Y B X minus. Am I right? Yes. तो बोलता है वेंट ऑफ फैक्टर का एक्सप्रेशन क्या होगा। अगर मैं वन से स्टार्ट करूं जीरो जीरो, यहाँ क्या लिखूंगा वन माइनस अल्फा, और यहाँ क्या लिखूंगा एक्स अल्फा, और यहाँ लिखूंगा वाई अल्फा। कोई प्रॉब्लम वाली बात है नहीं। चलो आई का एक्सप्रेशन क्या होगा सर, मैं भूल गया। आई का एक्सप्रेशन होगा one minus alpha plus X alpha plus Y alpha, इस बार डिवाइडेड बाय वन है क्योंकि वन से स्टार्ट किया था। यस सर। चलो इस वन को इधर ले आए, यस सर ले आओ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। I minus one is equal to क्या बचा मेरा, अल्फा कॉमन आ जाएगा, बिल्कुल, minus one plus X plus Y होगा क्या, बिल्कुल। निकालना क्या है, अल्फा निकालना है, तो अल्फा इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, I minus one upon minus one plus X plus Y होगा क्या, देखो तो बिल्कुल इसको थोड़ा रीअरेंज कर लें, बिल्कुल I minus one upon X plus Y minus one, लो अल्फा की वैल्यू आ गई। कहाँ है देखो तो, अरे वाह, तो पहला ऑप्शन ही दिख गया। बहुत आसान क्वेश्चन था, क्लास में मैंने बहुत बार कराया हूँ। बिल्कुल आई का फॉर्मूला याद रखना डिसोसिएशन में। अच्छा एक चीज याद रखना, इन सब चीजों में ना इक्विलिब्रियम का कंसेप्ट आता है, ये ब्रेकडाउन करना हमेशा याद रखना। तीन चार क्वेश्चन तो आ ही जाते हैं, अगर इक्विलिब्रियम थर्मोडायनामिक्स को मिला लूँ, और मतलब इक्विलिब्रियम का कंसेप्ट तो हमेशा ही हमारे से आता है, चाहे वो केमिकल हो चाहे वो आयनिक हो। सो question number six, A is the correct option. बहुत अच्छी बात है। चलो अब आगे बढ़ चलते हैं बच्चों, क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ बढ़ चलते हैं। What is question number seven? Look at given here, FeCl3 on reaction with K4FeCN6 in a aqueous solution gives blue color. बहुत अच्छा। These are separated by a semi permeable membrane AB. ठीक है, due to osmosis there is, बोलो मैंने लिख लिया कि भैया ये देखो क्वेश्चन थोड़ा सा घुमावदार है, कहता है कि इस तरीके से एक सेपरेशन है, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन है ए बी, ठीक है। अब कहता है कि भैया FeCl3 react कर गया K4FeCN whole six के साथ, ठीक है। यहाँ पे क्या हो गया आपका रिएक्शन हुआ है, बहुत अच्छे से समझना, रिएक्शन होके कौन सा कलर बना है बच्चा, ब्लू कलर बना है, ठीक है। और मैं बोल देता हूं कि भैया इस तरीके से आपके इस तरफ एक साइड है और इस तरफ एक साइड है, एक्वा Solution है, ठीक है। ये मान लिया एक्स साइड और ये मान लिया मैंने वाई साइड, कोई दिक्कत? These are separated due to osmosis, there is blue colour formation in side X There is a blue colour formation in side Y, blue colour formation both of X and Y, no blue colour formation. अरे भैया नो ब्लू कलर फॉर्मेशन, जब इनको सेपरेट करोगे, ये दोनों जब रिएक्शन है तभी तो ब्लू कलर है बच्चा, तो भैया सेपरेट करोगे तो यहां से सॉल्वेंट का मॉलिक्यूल मूव करेगा और इधर से मूव करेगा, तो भैया रिएक्शन के चलते ब्लू कलर हो रहा है ना, ऐसा थोड़ी है कि अलग अलग कर दिया, जैसे सी यू एस ओ फोर को मैंने डाइल्यूट में और कंसंट्रेटेड में रख दिया तो मैं देखता हूं कि पूरा कलर हो जाता है, वो तो अलग चीज है। लेकिन यहां पे क्या था, रिएक्शन के चलते हुआ, तो सेमी ऑस्मोसिस का मतलब क्या होता है, सॉल्वेंट का मॉलिक्यूल्स का फ्लो, तो भैया फिर रिएक्शन प्रोसीड कहां किया, तो क्या लिखेंगे, अगर अलग कर दोगे ना कोई ब्लू कलर नहीं होगा, ना तो इसके लिए ब्लू कलर है ना तो इसके लिए, रिएक्शन के लिए ब्लू कलर है, समझा। और ऑस्मोसिस के केस में क्या होता है, हम क्या करते हैं कि भैया सॉल्वेंट का फ्लो होता है from low to high concentration, यानी from solvent side to pure solution side, यही तो होता है। लेकिन यहां तो रिएक्शन के चलते हुआ, तो ना इस साइड होगा ना इस साइड होगा ना इस साइड होगा, होगा कहां, नो ब्लू कलर फॉर्मेशन अगर सेपरेशन किया तो। For question number seven we can say D is the correct option. Yes sir, बहुत अच्छी बात है, रब कर दूं, यस सर बहुत अच्छा, ये बिल्कुल एकदम थियोरेटिकल कंसेप्ट था, इसको समझने की बात है। क्वेश्चन नंबर एट की बात करें तो क्या देखो, ये तो बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर कहता है कि at 300 kelvin the vapour pressure of an ideal solution containing 3 mole of A and 2 mole of B is 600 torr. बहुत अच्छा, यानी जो टेम्परेचर है वो 300 केल्विन है। चलो Solution में क्या क्या है, ए बी है, तो यानी हम लिखेंगे P S is equal to P A into P B. P S आपका कितना दिया हुआ है, vapour pressure of the solution 600 torr. चलो मैंने लिख दिया 600 torr. P A is equal to क्या लिखेंगे, P naught A into X A. P B is equal to क्या लिखेंगे, P naught B into X B. बहुत अच्छी बात है। उसके बाद हम क्या लिखेंगे, 600 is equal to P naught A, हमें पता है क्या, नहीं गिवन है, कोई बात नहीं। एक्स ए गिवन है क्या, 3 मोल ऑफ ए, बिल्कुल। P naught A into X A मतलब क्या होता है, number of moles of A upon total number of moles, 3 plus 2 5। क्या कोई प्रॉब्लम है? नहीं। पी नॉट बी पता है? नहीं पता। एक्स बी क्या है आपका, number of moles of B upon total number of moles. यहां तक मैंने काम तमाम कर दिया। अच्छा और भी सॉल्व कर लें? हाँ कर लो ना सर, क्या प्रॉब्लम वाली बात है। बहुत अच्छा, हम लिख सकते हैं 600 is equal to 3 P naught A plus 2 P naught B. ठीक है, ये 5 कॉमन आ गया था तो मैं इसको यहाँ मल्टीप्लाई बाय 5 कर दूं। बहुत अच्छा, ये बिल्कुल हो गया, ये आपका एक एक्सप्रेशन बन गया, देख लो एक बार। ठीक है, उसके बाद क्या कहता है, if 1.5 mole of A and 0.5 mole of C are added to this solution, the vapor pressure of the solution increase by uh, 6 थर्टी, यानी अब केस बदल गया। अब कहता है कि इस बार केस टू में क्या कहता है कि अब ए के नंबर ऑफ मोल्स मैंने बढ़ा दिए, ए के नंबर ऑफ मोल्स कितने थे? थ्री, अब इसमें 1.5 ए के मोल्स ऐड हो गए, यानी ए के मोल्स कितने हो गए? 4.5। बी के मोल्स जो हैं वो एज इट इज रह गए, कितने हैं, कितने रहेंगे आपके बी के, हाँ, at the same temperature 1.5 0. Are added, तो बी के मोल्स तो आपके टू ही रहेंगे। सी के मोल्स मैंने ऐड किए 0.5, लेकिन ये क्या है आपका? नॉन वॉलेटाइल है, नॉन वॉलेटाइल है तो मतलब पी नॉट सी क्या है आपका? जीरो है, यानी ओवरऑल जो है पी सी क्या है? जीरो है, यानी Solution में इसका कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। ठीक है, तो आपका Solution का expression P S is equal to क्या हो जाएगा? P naught A into X A plus P naught B into X B, यही तो होगा। बिल्कुल सर जी। पी एस कितना बोला है कि थर्टी ज्यादा, पहले कितना था सिक्सटी, सिक्सटी में थर्टी ज्यादा यानी हो जाएगा सिक्स थर्टी, सॉरी सिक्सटी नहीं सिक्स हंड्रेड है ना, हाँ सिक्स हंड्रेड में थर्टी ज्यादा है। पी नॉट ए कितना है पता नहीं, एक्स ए कितना हो जाएगा इस बार, इस बार four point five upon total number of moles कितने होंगे जल्दी बता दो बच्चों। भैया फोर पॉइंट फाइव प्लस टू पॉइंट फाइव ये भी तो जुड़ेगा, यस, uh, कितना हो जाएगा two point five, five two seven, four point five divided by seven, और पी नॉट बी, अच्छा बी के कितने हैं टू हैं, और अपॉन क्या हो जाएगा सेवन ही तो होगा। बिल्कुल सर, चलो इसको सॉल्व कर लेते हैं। Six thirty into seven is equal to four point five into P naught A plus two into P naught B. ठीक है, सेवन से मल्टीप्लाई कर दिया क्योंकि सेवन आपका क्या था, ये आ गया, दो इक्वेशन आ गए, दो इक्वेशन दो अननोन, ये एक इक्वेशन ये एक इक्वेशन, आप सॉल्व कर लो, you will get the answer. आसपास जो आपका आंसर आ जाएगा P naught B that is 90। So for question number eight C is the correct option. I am going to rub this part, अब मैं इसको रब कर रहा हूं और आगे बढ़ चलते हैं बच्चों। ठीक है, एक बात याद रखना, सी के number of moles mole fraction में भी कभी कभी नेग्लेक्ट कर देते हैं, लेकिन फिर भी आंसर इसी के आसपास आ जाएगा, सॉल्व करके देख लेना। चलो क्वेश्चन नंबर नाइन में आ जाओ। ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है। अब binary liquid solution is prepared by mixing n heptane and ethanol. सबको पता है एन हेप्टेन का फॉर्मूला, एन हेप्टेन है C seven H sixteen, this is my friend n heptane, बहुत अच्छी बात है। और इसको मिक्स किया गया है इथेनॉल के साथ, that is C two H five O H. इसमें आप सबको पता है कौन सा बॉन्ड होता है, हाइड्रोजन बॉन्ड होता है। जब एन हेप्टेन को C two H five O H के साथ मिलाओगे तो इसका हाइड्रोजन बॉन्ड टूटेगा, तभी तो इनके पार्टिकल इसके बीच में एंटर करेंगे और कंप्लीटली इंटरमिक्सिंग होगी, और इंटरमिक्सिंग होने के बाद ही तो Solution बनेगा। यस सर, डेफिनेटली। यानी जब न्यू, जब एग्जिस्टिंग बॉन्ड ब्रेक होता है तो आपको पता है कौन सा डेविएशन होता है, पॉजिटिव डेविएशन। तो तुरंत हम कह सकते हैं the solution is non ideal showing positive deviation from Raoult's law. Clear खत्म बात। यानी क्वेश्चन नंबर 9 का B is the correct option. I am going to rub this part my friend and let's move to the question number 10। Question number 10 की तरफ बढ़ चलते हैं। ये तो ये बहुत मैच द फॉलोइंग है, समझने वाली बात है। केबी के साथ बोला लिंक करो, मैच द फॉलोइंग करो कि एक्स के लिए क्या होगा, इससे और इससे। ये ऑप्शन वाले नहीं है, समझने वाले हैं। अच्छा एक चीज मुझे बताओ, आपको पता है delta TB is equal to क्या होता है, जल्दी बता दो, केबी इंटू एम होता है। बिल्कुल सर। अगर मॉलिकुलर वेट ऑफ एक्स और वाई आर सेम, यानी मैंने मान लिया कि जो कंसंट्रेशन है एम है वो आपका सबके लिए सेम आ गया, तो delta TB is directly proportional to क्या होगा, केबी होगा क्या? बिल्कुल। Delta TB is equal to क्या होता है बताओ, TB minus T naught B, ठीक है, is directly proportional to KB. अब मैं बोलूं एक्स का, मैं बोलूं वाई का और मैं बोलूं जेड का, आपको पता है सबका Solution सॉल्वेंट क्या है, सब में वाटर ही है, ठीक है। कहा है, मैं जनरली हम लेते हैं सॉल्वेंट क्या, वाटर। चलो मैंने ले लिया कि इन तीनों में सॉल्वेंट सेम है, और टी नॉट बी क्या होता है जल्दी बता दो, boiling point of the solvent, यानी एक्स के लिए भी T naught B same, Y के लिए भी टी नॉट बी सेम और जेड के लिए भी टी नॉट बी सेम, यानी टीबी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल क्या हो गया, केबी के हो गया। यानी जिसका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा उसका केबी ज्यादा, जिसका बॉइलिंग पॉइंट कम उसका केबी कम। अब बताओ एक्स का बॉइलिंग पॉइंट क्या है, 100, वाई का क्या है 27, वाई का सबसे कम है तो वाई के साथ कौन लिंक होगा, जो सबसे कम केबी होगा, 0.53। अच्छा एक्स का Z का 250 सबसे ज्यादा, तो सबसे ज्यादा केबी किसका है, 0.98, ठीक है। X का 100 है तो X का क्या होगा, 0. पॉइंट। देखो जिसका ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट उसका केबी भी ज्यादा, जिसका कम बॉइलिंग पॉइंट उसका केबी कम। इस रिलेशन के थ्रू हमने बता दिया। क्या कोई प्रॉब्लम है बच्चों? आई होप सो, मैंने ज्यादा जल्दी बताई नहीं होगी, आपको चीजें समझ में आई होगी। Still if you have any doubt you can easily ask to me. तो बच्चों समय आ चुका है आपसे विदा लेने का, time has come to say bye bye, thank you so much.